गूहलो गाईज वेलकम बैके टो नाधर वीडियो तो अचसले को इस वाली होडे में हम खेलने वालेज किस तो गाइज मुझे बहुत सारे क्मेंट आ काफ़ी हाड है इसलिए हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है तो गैस सबसे पहले हमें एक रॉकेट बना लेना है आगर आपको रॉकेट बनाना नहीं आता तो मैंने काफ़ी पहले एक वीडियो बनाएं उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो वहाँ पर जा पर इसके ऊपर क्लिक कर देना है पर यसी वीक में हमें पूरा रॉकेट लॉपर लॉपर चल्द तो आपको 15डिकर जो हैटर लेन नहीं तो यहाँ पर आपब्रा टीगरी हो चुका है तो आप ही थोड़ी देर के लिए इसको सिधा ही चलने देना है तो फिलाल हमारे जो rocket के तीन इंजन चालो है तो हमेरे बीचवाले इंजन पर ध्यान रख लेना है क्यूंकि उस इंजन में थोड़ा सा fuel कम होता है तो उसको थोड़ा सा हमें fuel बचा के रख लेना है तो यहाँ पे जैसे मेरा 30 के नीचे आ जाता है फ्यूल में बीच वाला इंजन जो है बंच कर दूंगा तो अभी मेरे बीच वाली इंजन पे 32% फ्यूल है तो जैसे 30 के नीच आता है तो मैं इसको बंच कर देता हूँ आट्मॉस्पियर के लिए उसके बाहर जाने तक वेट कर लेना है तो गैज आभी हम लगबग 10 किलोमेटर के हैट पर है तो आभी हमको जो आइंगल है 30 डिगरी का बना लेता है तो मैं यहाँ पर राइट वाले की पर प्रेस कर देता हूं और 35 डिगरी का अंगल बना लेता तो यहाँ पर एंगल जो है 35 का हो चुका है तो आभी हमें थोड़ा सा वेट कर लेना है जो यह डॉट डिगरा है कि जैसे आट्मॉस्पियर के बाहर आ जाता है तो हमको इंजन जो है बन कर देने होंगे तो आभी थोड़ा सा वेट कर लेना है तो हम थोड़ा सा वेट कर ल आने देना इसको थोड़ी उपर और थोड़ा उपर आने देना है डॉट को और इंजिन को बाद में बन कर लेना है और थोड़ा सा उपर आने देना है तो इतना काफी है तो मैंने इंजिन को आफ कर दिया है और अब हमारे जो रॉकेट है इसको सीधा कर लेना है थोड़ा सा तो गैज यह लाइन की सबसे हमें सीधा कर लेना है रॉकेट को बार मारे वार आफ्मोस्पर की coming इंजिन भी चालो कर दिया है भी हमारा जो बीच वाला इंजन था उसको भी चालू कर दिया है तो आप हम को वेट कर लिया है आप यहां पे एक round बन जाएगा आटमास्पेर के बाहर एक round बन जाना चाहिए तब हम को बाकी का step कर लेना है तो आभी थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा और हमारा जो rocket का fuel हो ख़तम होने वाला है तो अप यह ऑप को स्टेज जो है separate करनी पड़ेगी तो बीच वाले जो इंजन का है वो ख़तम हो चुका है तो मैं यहाफ़ साइड को पहले separate कर लेता हूं और यहाफ़गर बीच वाले को मैं है separate कर लिया है sure दूसरी इंजिन को चालू कर लिया है तो अभी थोड़ा सा हमें जो वेट कर लेना है और यहाँ पर एक राउंड कंप्लीट होना चाहिए यह आप यहाँ पर देख सकते हैं जो लाइन दिख रही है यह पूरा आर्थ के राउंड एक कंप्लीट हो जाना चाहिए तो तब तक वेट कर देना है तो गैज मैं तब तक के लिए वेट कर लेता हूं तो गैज यह जो लाइन है वो पूरी आइटमोस्पेर के बाहरा आज जानी चाहिए अगर आंदर होगा तो थोड़ी सी प्रॉब्लिम होगी इसलिए पूरी तरीके से इसको बाहर आने देना है तो आभी थोड़ा सब आकी है तो मैं और थोड़ा सर्व इट कर लेता हूं तो गैस मेरा जो हे बाहर आ चुका है तो मैंने इंजिन को भी ऑफ कर दिया है अपको भी इंजिन को और यहांपर मून में को ख्लिक कर देना हूं Moon पे क्लिक करते हैं यहाँ पे Navigate 2 का option आ जाएगा इसके उपर भी क्लिक कर देना है और आभी हमको पृत्वी जो हमारी अर्थ है इसके पास हमें थोड़ा सो धूम कर लेना है और आभी हमार जो rocket हो यहाँ पे हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा rocket हैं और यहाँ पे आपको एक option दिखाई देगा transfer का इधर तक आपको आ जाना है तो मैं यहाँ पे time wrap कर लेता हूँ यहाँ पे उपर एक option होता है इससे आप जल्ली जल्ली जा सकते हैं तो यह सिर्फ time बढ़ाने के लिए होता है जो इससे हमारा time काफी बच जाता है तो मैं इसके उपर क्लिक करता हूँ यहाँ पे transfer के option तक आने के लिए तो guys हम transfer के option पे आ गए तो हमें अब rocket को थोड़ा सा mode लेना है यहाँ पे dotted line आपको दिखाई दे रहे हैं उसी direction में हमें rocket को mode लेना है मैंने यहाँ पे mode ले आए और फिर से rocket को चालू कर दिया है तो अभी हमको थोड़ा सा zoom out कर लेना है और देख लेना है यह जो line है पहले तो दीरे से जाती है और बाद में यह जो line है ओ काफी तीज से जाने लगी गी तो guys अभी हमें यहाँ पे ध्यान देना है कि यह जो हमा moon के पास तो guys यहाँ पे आपको यहाँ पे भी एक dot दिखाए देगा तो इस dot को जो moon के थोड़ा सा pass लाना है तो जो speed हो काफी कम कर दीजे अगर आप जादा रखेंगे तो यह dot moon से बाहर चला जाएगा तो अभी हमें time wrap कर लेना है जिससे कि हम जली जल्दी moon के orbit में आ है तो guys आभी मैं यहाँ पे time wrap की जो speed है उसको कम कर देता हूं हमारा जो rocket है वो जो moon के पास dot डिक रहा है उसके उपर आ जाना चाहिए तो आभी मैं यहाँ पे थोड़ी सी speed और बढ़ा देता हूं time wrap की इसके उपर जैसे ही dot के उपर जैसे हमारा rocket आ जाएगा तो हमको इसक को दीमा कर लेना है तो आभी मैं यहाँ पे opposite direction में जो है rocket को फेर देता हूं और यहाँ पे मैं फेरिंग लगा देती तो मैं इसको open कर देता हूं तो आभी थोड़ा सा और speed बढ़ा देता हूं ताकि हम जल्दी से यहाँ पर पहुँच जाए यहाँ पर dot के उपर तो थोड़ा सा कम कर देता हूं और बढ़ा देता हूं तो गैस थोड़ा सा wait कर लेना है इसके उपर आने तक तो आभी मैं इसको पुरा ही कम कर देता हूं और rocket को जो है सीधा opposite कर लेता हूं मैं और यहाँ पे dot के उपर हम आ चुके हैं तो गैस आभी हमको engine को on कर लेना है औ मून के आराउंड जो अब हम मून के और्विट में आ चुके हैं तो गैस आभी हमारे जो यह के आंदर का फ्यूल खतम हो गया है तो इसको भी हम सेपरेट कर लेते हैं तो मैं यहाँ पर इसको भी सेपरेट कर लेता हूँ तो गैस आभी लैंडिंग लेक्स को उपन नहीं करना है मेरा गलती से क्लिक हो गया था तो आभी फिर से इंजन को आउन कर लेना है और यहाँ पर आपको डॉट दिखाए देगा तो यह डॉट केसी भी डायरेक्शन या केसी भी पोजिशन से मून को टच कर सकता है तो इसको टच होने देना है तो यहाँ पर टच होने वाला है मेरा और यहाँ पर एक ही लाइन बच जाएगी आप तो इस लाइन को सीधा होने तक वेट कर लेना है तो आप ही यह जो Liner हो सीधा हो जाएगी तो इसी पोजिशन में में रहने देता हूं rocket को अ रिशे सीधा हो जाएगी तो Ingin को Off कर लेना है तो गयजिसने आपी तक चैनल को Subscribe ने किया चैनल को Subscribe कर दो यार और Bell Icon को भी और प्रेस कर खोड़ी सी टाइम की जो स्पीड हो बढ़ा देते हैं तो हमें जैसे हम 50 किलो मिटर के हैट पर आ जाएंगे मून से तो हमें फिर से एक बार इंजिन को चालू कर देना और हमारे जो रॉकेट है उसको सीधा कर लेना है तो आभी हम लगबग 65 किलो मिटर के हैट पर है मून से आभी तो हमें ऐसे ही चलने देना है तो गईज आभी हम 50 किलो मिटर के नीचे आ चुके है तो आभी हम को सीधा कर लेना रॉकेट को और इंजिन को आन कर लेना है तो मैंने यहाप इंजिन को आन कर दिया है तो गईज हमारी जो स्पीड हो बहुत जादा है इसलिए अगर हम रॉकेट को अन कर देंगे तो हमारी जो स्पीड हो कम हो जाएगी तो गईज आप यहाप यहाप पर कॉर्णर पर देख सकते हैं हमारी जो स्पीड हो काफी जादा है और हमने रॉकेट को अन कर देया है तो हमारी जो स्पीड हो काफी कम हो रही है तो जैसे ही यह speed 10 के नीचे आ जाएगी तो हम जो हो आप इस उपर जाना शुरू हो जाएगे तो गैज यहापे फिर से हम उपर जा रहे हैं तो मैं यहापे zoom करके दिखा देता हूँ तो गैज देख सकते हैं आप यहापे एक line दिखाई दे रहे हैं तो गैज आपको यहापे थोड़ा सा right वाले बटन पर क्लिक कर देना speed को कम करके तो यहापे एक line बन जाएगी और बाद में engine को off कर देना फिर से इससे थोड़ा सा हमारे जो speed कम हो जाएगी अगर आप यह process ने भी करते तो आपको कोई problem नहीं आएगी यह मैंने speed थोड़ी सी कम हो इसलिए की थी तो आप यहापे फिर से हमारे जो rocket हो नीचे जाने लगेगा तो गैज यह जो process की थी हमने और एक बार करने देनी है तो नीचे आ जाने पर गैज तो यहापे मैंने फिर से engine को on कर दिया है लगबग हम 7000 मेटर की उचाई पर है मून से तो मैंने इसको फिर से on कर दिया है तो आप यहापे देख सकते speed जो है मेरी आभी 150 के around कुछ तो है तो जैसे ही 10 के नीचे आ जाएगी तो यह फिर से हमारे जो rocket है उपर जाने लगेगा तो आप हम 30 किलोमीटर की speed पर है तो आप फिर से उपर जा रहे है तो फिर से हमें वही कर लेना है इसको engine को off करके एक line में कर देना है तो मैंने engine को off कर दिया है और फिर से on कर देता हूँ और यहापे एक line में कर देता हूँ इसको यहाँ पर इस बार हमको left वाले बटन पे click कर देना है और हम यहाँ पर एक straight line में आ जाएंगे तो guys आप हमें सीधह ही जाना है तो हमारी speed है तोड़ी सी कम हो जाएगी तो guys हमारी speed है वो 185 के around है तो guys जैसे हम 5000 meter की height के निचे आ जाते तो हमको engine on off कर लेना है तो गैस आप हम जो है moon के atmosphere में एंटर कर चुके है तो आभी हमको speed कम करने के लिए यहापी engine को on off कर देना है तो मैंने engine को थोड़ा सा on कर दिया था तो हमारी जो speed है वो 80 के लगबगा आ चुकी थी यहापी फिर से on off कर देना है और आपको यहापे तो गैस आपको यहापे corner पे देख लेना है कि आपकी speed कितनी है तो आभी 47 के round जो हमारी speed है तो मैं यहापे landing legs को भी on कर देता हूँ तो ज़्यादा speed को कम भी नहीं करना है और ज़्यादा बढ़ाना भी नहीं है तो जैसे हम नीचे पहुँच जाएंगे तो हमें 10 के round जो है हमारी speed रख लेनी है अगर हम ज़्यादा ही speed को कम कर देते हैं तो हम फिर से उपर की तरफ जाने लगेंगे तो अभी हमारी speed है वो 8-9 के round है और इसको engine को on off कर देना है ताकि ये speed कम ज़्यादा कम ज़्यादा होती रहे तो थोड़ा सा नीचे और आना है हमको अभी 2000 मिटर के height पे हम तो guys जैसे आप ज़्यादा बढ़ाते हैं तो आप उपर जाने लगेंगे speed तो इसलिए थोड़ा थोड़ा बढ़ाना है तो guys अब हम 500 मिटर की height पे आ चुके हैं तो अब काफी जल्दी हम land करने वाले तो आपको नीचे जो जगा है वो आच्छी होने चाहिए landing के लिए टेड़ा दिखाई देता है तो आपको speed बढ़ा देने engine को on कर देना है और आप उपर जाएंगे थोड़ा सा और दूसरी जगा पे आप land कर सकते हैं तो आपको मैं दिखा देता हूं तो नीचे जो हमारी जगा ठीक तरीके से ने दिखाई दे रही है जो यह जगा टेड़ी है इससे हमारा जो लैंडर हो crash हो जाएगा तो इसलिए मैं यहाँ पर speed को बढ़ा देता हूं फिर से तो गाई जी आइससे जगा पे land करने से हमारा पूरा जो mission हो फेल हो जाएगा और इतनी देर की महनत पूरी कतम हो जाएगी तो इसलिए अच्छा है कि आप engine को फिर से on कर दे और थोड़ा सा side पे जाके land कर दे तो आपको थोड़ी थोड़ी देर पे आपको engine को on कर देना है ताकि आप थोड़ा ऊपर और side पे जा सके तो जब तक मुझे आच्छी जगा नहीं दिखाई देती तो मैं हापे engine को on off करता रहूंगा और जैसी आच्छी जगा दिखाई देगी आपको भी तो आपको वहापे land कर लेना है तो आभी आगे जो है आच्छी जगा है तो वहा speed पे engine को on कर देना है और गईज हम successful जो है moon पे land हो चुके हमारा थोड़ा से engine बड़ा है इसलिए जो landing legs है वो touch नहीं हो रहे नीचे तो guys हम इस game के जो है series continue करने वाले और बहुत सारी mission करने वाले जैसे की Mars mission तो guys मैं next video में आपको बताऊंगा कि आप वापिस अर्थ पे कैसे जा सकते है तो आप हम यहापे moon पे तो आ चुके है और next video में मैं आपको बताऊंगा यह कैसे आप अर्थ पे भी वापस जा सकते है तो guys जिसको भी वीडियो पसंद आई तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर दो चैनल पे नहे हो तो यार चैनल को सस्क्राइब कर दो बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको notification मिल जाए तो guys ने भी मुझे Instagram पे follow नहीं किया तो जल्दी से जाकर follow कर लो झाल